अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी वो है beef spaghetti. Beef spaghetti बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है हाफ़ के जी बीफ बोनलेस, ठीक है। उसके बाद आप चिकन भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने इसको मैरिनेट करना है। वन टीस्पून सिरका, two tablespoon chilli sauce और one teaspoon soya sauce, half teaspoon mustard paste, half teaspoon chilli flakes, half teaspoon black pepper, half teaspoon tikka masala और हस्ब ज़ायका नमक और थोड़ा सा ऑलिव ऑयल भी ऐड करूँगी और इसको फिर हम मिक्स करेंगे। ये हमारा मैरिनेशन का सामान था। अब इसको हम मैरिनेट कर देंगे कम से कम एक घंटा। एक घंटा भी ले सकते हैं हम, दो घंटे भी ले सकते हैं। और वैसे मैरिनेट कम से कम पंद्रह मिनट तो हमने करना है। ये हमारा मैरिनेट के लिए हमने रख दिया है। अब मैंने बॉयल वाटर लिया। हमारा बॉयल वाटर वाटर हमारा बॉयल हो चुका है। उसमें मैंने ऐड किया नमक, घी। अब मैं इसमें बैक पाउडर का स्पैगेटी ऐड करूँगी। घी डालने से हमें ये बेनिफिट मिलता है कि जो स्पैगेटी होती है एक दूसरे से चिपकती नहीं है। ये हमारी बॉयल हो चुकी है। अब मैं इसे स्टैरर की मदद से छान लूँगी और थोड़ा सा ठंडा पानी भी डाल दें तो ये एक दूसरे से चिपकती नहीं है। अब मैं एक पैन में ऑयल गरम करूँगी। मैंने सरसों का ऑयल लिया है। ये हमारा ऑयल गरम हो चुका है। इसमें मैंने ऐड किया वन कप बंद गोभी, हाफ़ कप शिमला मिर्च, हाफ़ कप रेड शिमला मिर्च। अब इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। उसके बाद मैंने इसमें ऐड करूँगी नमक, ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स, ये सब मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है। अब इसे हमने अच्छे से फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद हम इसे किसी पैन में निकाल लेंगे। ये हमारी फ्राई हो चुकी है, हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया। अब हमने दोबारा से ऑयल गर्म किया। अब मैंने इसमें लहसुन का बघार दिया है, लहसुन का और प्याज का। हरी प्याज की जो ऊपर की प्याज होती है ना, उस प्याज का बघार दे के इसमें मैं ऐड करूँगी टमाटर पेस्ट एक कप। मैंने इसमें टमाटर पेस्ट ऐड किया। अब मैंने इसे अच्छे से पकाना है। इसको मैंने थोड़ी देर ढक के रख दिया ताकि इसका पानी थोड़ा जल जाए। इसका पानी जल चुका है। अब मैंने इसकी थोड़ी सी भुनाई की।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपना गोश्त, जो मैंने मैरिनेट करके रखा था। इसमें हमें कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज़ हम ऑलरेडी चिकन को, गोश्त को मैरिनेट कर चुके हैं। अब हमें अपना बीफ थोड़ा सा गलाना है। इसको अच्छे से हमने फ्राई करना है। अब मैंने इसमें ऐड किया half cup ketchup. Ketchup add करने के बाद हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। ये हमारा बीफ का सो बीफ बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपना पास्ता स्पैगेटी। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। लहसुन के बघार से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हम इसमें इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है। इसको हम मिक्स कर रहे हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी वेजिटेबल्स जो हमने फ्राई करके रख दी थी। ये हमारी स्पैगेटी तकरीबन रेडी है। इसको हमने सिर्फ पाँच मिनट तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ पाँच मिनट इसको हमने मिक्स करना है और पकाना है। ये हमारी स्पैगेटी बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें ऊपर से गार्निशिंग के लिए हरे प्याज का इस्तेमाल करूँगी और इसे मिक्स करके हम सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।